नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का US Study 76 पर। तो क्लास अपनी चल रही थी history की, और history में आप लोगों का चल रहा था गुप्त काल, और गुप्त काल या gupta dynasty चल रही थी, gupta dynasty चल रही थी। तो gupta dynasty की आप लोगों की एक क्लास हो चुकी है। तो आज gupta dynasty की आज सेकंड क्लास है, यानी कि सेकंड पार्ट है gupta dynasty का। और वैसे तो आप लोगों की टोटल आज क्लास नंबर ट्वेंटी है, इससे पहले उन्नीस क्लासें हो चुकी हैं। तो अगर आप लोगों ने वो नहीं देखी हैं तो देख लीजिए, क्योंकि प्राचीन भारत की उन्नीस क्लासें हो चुकी हैं, आज बीस नंबर की क्लास है और gupta dynasty का आज सेकंड पार्ट है। इससे पहले एक क्लास हो चुकी है, क्लास नंबर उन्नीस जो थी वो gupta dynasty का फर्स्ट पार्ट था। तो आज सेकंड क्लास है, देखिएगा इसको ध्यान से। तो जो इससे पहले क्लास हुई थी उसमें बात कर ली थी चंद्रगुप्त द्वितीय तक की। उसके बाद में जो चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी बना था वो बना था समुद्रगुप्त, उसके बारे में आज बात करते हैं। जो बना था समुद्रगुप्त, तो आज उसके बारे में बात करते हैं। और पिछली क्लास में भी समुद्रगुप्त के बारे में बताया था मैंने, तो चलिए आज फिर से बता देते हैं समुद्रगुप्त के बारे में। तो क्लास जो गुप्त काल था वो था तीन सौ उन्नीस से लेकर पाँच सौ पचास ईस्वी तक का, और उसमें चलता है गुप्त वंश। तो गुप्त वंश का चंद्रगुप्त द्वितीय तक का आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है। तो आज बात करेंगे समुद्रगुप्त के बारे में। तो समुद्रगुप्त जो था वो तीन सौ पैंतीस ईस्वी से लेकर तीन सौ पचहत्तर ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा था समुद्रगुप्त का। और ये एक पराक्रमी शासक था, और एक ये पराक्रमी शासक था। और विंसेंट स्मिथ के द्वारा, या विंसेंट स्मिथ की एक पुस्तक थी early history of India, Vincent Smith की एक पुस्तक थी अर्ली history ऑफ इंडिया, इसमें इसको भारत का नेपोलियन बताया गया है। इसमें इसको भारत का नेपोलियन बताया गया है। तो भारत का नेपोलियन इसको किस लिए बताया गया है उस पर थोड़ा गौर कीजिएगा। तो भारत का नेपोलियन जो इसको बताया गया है वो इसलिए बताया गया क्योंकि ये अपने आर्मी मिशन के लिए फेमस था। ये अपने आर्मी मिशन के लिए फेमस था, इसीलिए इसको भारत का नेपोलियन कहा गया। तो इसको नेपोलियन की कहानी क्या है उसको ज़रा थोड़ा और जान लीजिएगा डिटेल से। जो फ्रांस का नेपोलियन बोनापार्ट था, फ्रांस का एक शासक था नेपोलियन बोनापार्ट, वो भी अपने आर्मी मिशन के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस था और वहीं से ये आया है नेपोलियन शब्द। कहाँ से? फ्रांस का एक शासक था नेपोलियन बोनापार्ट, वो भी अपने आर्मी मिशन के लिए फेमस था और इसी वजह से ये भी अपने आर्मी मिशन के लिए, सैन्य अभियान के लिए फेमस था समुद्रगुप्त। इसीलिए विंसेंट स्मिथ ने अर्ली history ऑफ इंडिया में इसको भारत का नेपोलियन बताया है। और इसको नेपोलियन क्यों बताया? क्योंकि इसने दक्षिण भारत के बारह शासकों और उत्तर भारत के नौ शासकों को पराजित किया था, इसीलिए इसको फिर नेपोलियन की उपाधि दी गई। और वैसे इसकी उपाधियां क्या क्या हैं? इसकी उपाधि है पराक्रमांक, विक्रमांक और कविराज। ये एक कवि भी था, ये एक कवि भी था, इसीलिए इसको कविराज की भी उपाधि दी गई। तो इसकी उपाधियां क्या क्या हो जाएंगी? पराक्रमांक, विक्रमांक और कविराज। इसने ये अभियानों के बाद दक्षिण भारत में बारह अभियान, बारह शासकों को पराजित, उत्तर भारत में नौ शासकों को पराजित किया। ये अभियान करने के बाद इसने एक अश्वमेध यज्ञ भी करवाया था और इसका एक दरबारी कवि हुआ करता था हरिसेन। तो हरिसेन के द्वारा इसने प्रयाग प्रशस्ति लिखवाई थी। किसने? समुद्रगुप्त ने। हरिसेन के द्वारा इसने प्रयाग प्रयाग प्रशस्ति लिखवाई थी और इसको, इसके शासनकाल में जो सिक्के चलते थे उसमें सिक्कों पर बीड़ा वादक करते हुए अपनी तस्वीर लगवाई थी। किसने? समुद्रगुप्त ने। बीड़ा वादक करते हुए अपनी तस्वीर लगवाई थी किसने? समुद्रगुप्त ने। तो ऐसा माना जाता है कि ये कवि था और कवि के साथ साथ ये एक बीड़ा वादक भी था, तो इसीलिए इसने अपनी बीड़ा वादक करते हुए सिक्कों पर तस्वीर लगवाई है। और इसी के शासनकाल में बौद्ध धर्म को भी संरक्षण दिया गया। तो इस बात की जानकारी हमको कहाँ से मिलती है? इसके दरबार में एक बौद्ध भिक्षुक रहा करता था वसुबंधु, तो वहाँ से हमको जानकारी मिलती है कि इसने बौद्ध धर्म को भी संरक्षण दिया था। अब बात करते हैं आगे, आगे बात करते हैं इसके उत्तराधिकारी के लिए। तो इसके दो बेटे थे, एक इसका बड़ा बेटा था रामगुप्त और एक छोटा बेटा था, छोटा बेटा था चंद्रगुप्त द्वितीय। तो इसके दो बेटे थे, एक था रामगुप्त और एक था चंद्रगुप्त। बड़ा बेटा था रामगुप्त जो कि एक डरपोक और अयोग्य शासक था, जिसका शासनकाल रहा था 375 ईस्वी से लेकर 380 ईस्वी तक। इस बात की जानकारी कहाँ से मिलती है हमको? ऐरण अभिलेख से मिलती है। और इसकी हत्या, इसकी हत्या इसके भाई यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा कर दी गई थी। किसकी? रामगुप्त की हत्या इसके भाई चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा कर दी गई थी। और ये एक बहुत ही ज़्यादा डरपोक और अयोग्य शासक था इसके। और इसके बारे में एक जानकारी और भी मिलती है, रामगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है कि इसका जो विवाह हुआ था रामगुप्त का, वो हुआ था ध्रुव देवी से या ध्रुव स्वामिनी से, ध्रुव देवी से या ध्रुव स्वामिनी से। वो जो ध्रुव देवी थी वो चंद्रगुप्त की प्रेमिका या प्रेयसी थी। जो ध्रुव देवी थी या ध्रुव स्वामिनी वो चंद्रगुप्त की प्रेमिका या प्रेयसी थी, लेकिन उसका विवाह हुआ था रामगुप्त के साथ। तो रामगुप्त के साथ उसका विवाह हुआ था। और शकों ने क्या किया था, जब आक्रमण किया था रामगुप्त के ऊपर, शकों ने जब आक्रमण किया था रामगुप्त के ऊपर तो उन्होंने ध्रुव देवी की मांग की थी। शकों ने ध्रुव देवी की मांग की थी और ये एक डरपोक और अयोग्य शासक था, तो इसने उस मांग को मंजूर कर लिया था और ध्रुव देवी को देने के लिए तैयार हो गया था शकों को। लेकिन इस बात की जानकारी जब चंद्रगुप्त को मिलती है कहीं से, इस बात की जानकारी चंद्रगुप्त को मिलती है तो चंद्रगुप्त ने क्या किया था, शकों के शिविर में ध्रुव देवी या ध्रुव स्वामिनी के भेष में जाकर शकों को समाप्त किया था। किसने? चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को समाप्त किया था। शकों को समाप्त किया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। कहाँ पर? शकों के शिविर में जाकर। किसके भेष में? ध्रुव देवी या ध्रुव स्वामिनी के भेष में जाकर। और उसके बाद में इसने चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी प्रेमिका या प्रेयसी ध्रुव देवी को भी बचा लिया था और अपने भाई रामगुप्त की उसके बाद हत्या कर दी थी और उसके बाद इसने ध्रुव देवी से विवाह कर लिया था या शादी कर ली थी। तो ये थी कहानी रामगुप्त और चंद्रगुप्त की। जो रामगुप्त था इसका बड़ा भाई चंद्रगुप्त का, इसकी हत्या क्यों की गई थी? क्योंकि ये एक अयोग्य और डरपोक शासक था, इसी वजह से चंद्रगुप्त ने इसकी हत्या कर दी थी। अब आगे बात करते हैं चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त जब उत्तराधिकारी, चंद्रगुप्त जब गद्दी पर बैठता है तो इसका शासनकाल रहता है 380 से 413 ईस्वी तक चंद्रगुप्त द्वितीय का। ये एक गुप्त काल का सबसे महानतम शासक था, सबसे महानतम शासक था चंद्रगुप्त द्वितीय। और इसके द्वारा उपाधि जो ली गई थी वो थी विक्रमादित्य की और परम भागवत की। तो विक्रमादित्य की उपाधि इसको क्यों ली गई थी, इसके बारे में भी जानकारी, इसके बारे में बात की थी। क्यों? क्योंकि इसने शकों को पराजित किया था और शकों को सबसे पहले बजाया था। मालवा से किसने बजाया था? सबसे पहले भगाया था विक्रमादित्य ने, इसी वजह से इसको भी फिर विक्रमादित्य की उपाधि दी गई थी और एक परम भागवत की। और तीन सौ निन्यानवे में, तीन सौ निन्यानवे में प्रसिद्ध चीनी यात्री फाहियान इसके शासनकाल में ही भारत आया था और पंद्रह वर्षों तक यहाँ रुका था। फाहियान जो भारत आया था और पंद्रह वर्षों तक यहाँ रुका था। तो कितने पंद्रह वर्षों तक यहाँ पर रुका था? तो पंद्रह वर्षों तक यहाँ पर रुका था और इसी के द्वारा रुद्रसेन तृतीय की हत्या की गई थी। जैसा अभी हमने बताया, रुद्रसेन तृतीय की हत्या इसके द्वारा की गई थी। शक शक वंश का शासक था रुद्रसेन तृतीय और इसी ने शकों को यहाँ से भगाया था भारत से और भारत में शक वंश का अंत किया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। जैसा कि अभी हमने रामगुप्त और चंद्रगुप्त के बारे में जब कहानी बताई यहाँ पर इसकी प्रेमिका के बारे में, तो आप लोगों ने सुना होगा। और इतिहास का प्रथम शासक जिसने अपने दरबार में नवरत्न रखे, इतिहास का प्रथम शासक अकबर जो था वो द्वितीय शासक था, अकबर ने तो बाद में रखे थे नवरत्न, लेकिन इतिहास का जो प्रथम शासक था वो गुप्त काल का चंद्रगुप्त था। वो गुप्त काल का चंद्रगुप्त द्वितीय था जिसने प्रथम शासक था जिसने दरबार में अपने नवरत्न रखे थे और इसी ने रजत मुद्राएं चलवाई थी अपने शासनकाल में। और इसी के शासनकाल में हिंदू धर्म का सर्वाधिक विकास हुआ। इसी ने रजत मुद्राएं चलवाई और इसी के शासनकाल में हिंदू धर्म का सर्वाधिक विकास हुआ। तो अब बात करते हैं इसके दरबारी जो लोग थे या दरबार में जो इसके नवरत्न थे उनके बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं, एक थे अमर सिंह जो एक कवि थे और संस्कृत शब्दकोश, ये एक कवि थे और क्या थे, संस्कृत शब्दकोशा थे। और उसके बाद में बात करते हैं धनवंतरी की, जो कि एक समुद्रगुप्त के ही शासनकाल में एक चिकित्सक थे। उसके बाद में बात करते हैं कालिदास की, ये भी चंद्रगुप्त के ही दरबार में क्या थे, कवि और नाटककार थे। उसके बाद में बात करते हैं हरिसेन की, तो हरिसेन जो थे वो दरबारी लेखक थे चंद्रगुप्त के। हरिसेन जो थे वो दरबारी लेखक थे चंद्रगुप्त के। उसके बाद में बात करते हैं छपड़क। छपड़क एक महान ज्योतिषी था और एक कवि भी था। छपड़क जो था वो एक महान ज्योतिषी था। उसके बाद में बात करते हैं शंकु, जो कि एक स्थापत्यकार था या आर्किटेक्ट था चंद्रगुप्त के शासनकाल में। उसके बाद में बारह मिहिर की बात करते हैं तो ये एक खगोल शास्त्री था, एस्ट्रोनॉमर था, खगोल शास्त्री था। उसके बाद में बात करते हैं वररुचि की, जो कि संस्कृत का एक बहुत महान विद्वान था। संस्कृत का महान विद्वान था कौन? वररुचि। उसके बाद में बात करते हैं बेताल भट्ट की, जो कि चंद्रगुप्त के दरबार में एक जादूगर था, बेताल भट्ट। तो जैसा आप लोगों ने सुना होगा, विक्रम बेताल जो एक टीवी सीरियल आता था, उसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा और उसके ऊपर कई मूवी वगैरह भी बनी है विक्रम बेताल। तो ऐसा माना जाता है कि चंद्रगुप्त जो द्वितीय था उसको उपाधि मिली हुई थी विक्रम, और जो बेताल भट्ट था, तो विक्रम बेताल कैसे बना? चंद्रगुप्त द्वितीय और बेताल भट्ट की जो कहानियाँ थीं वही थी विक्रम बेताल। चंद्रगुप्त द्वितीय और बेताल भट्ट की जो कहानियाँ थी वही थी विक्रम बेताल। तो ये विक्रम बेताल नाम कहाँ से आया? चंद्रगुप्त की उपाधि जो थी विक्रम, वहाँ से विक्रम लिया गया, और बेताल भट्ट का जो बेताल था वहाँ से बेताल लिया गया, तो ये बन के आया विक्रम बेताल। तो इस तरीके से ऐसा माना जाता है कि इस पर आधारित था। तो उसके बाद में इसका उत्तराधिकारी इसका पुत्र बनता है कुमार गुप्त। उसके बाद में इसका उत्तराधिकारी इसका पुत्र बनता है कुमार गुप्त। कुमार गुप्त का शासन रहा था 413 ईस्वी से लेकर चार सौ चौवन ईस्वी तक। तो कुमार गुप्त का जो शासन रहा था वो 413 ईस्वी से लेकर चार सौ चौवन ईस्वी तक रहा था। और 413 ईस्वी में इसने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी। किसने? कुमार गुप्त ने 413 ईस्वी में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी, जो कि फेमस था बौद्ध शिक्षा के लिए, जो कि बौद्ध शिक्षा के लिए फेमस था, जो कि बौद्ध शिक्षा के लिए फेमस था, जो कि वर्तमान भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय है। कौन सा? नालंदा विश्वविद्यालय, जो कि बौद्ध शिक्षा के लिए प्रसिद्ध था। और साथ ही साथ इसको नष्ट किसने करवाया था? तो इसको जो नष्ट करवाया था बख्तियार खिलजी ने नष्ट करवाया था 1203 से लेकर 1205 ईस्वी में। किसने? बख्तियार खिलजी ने इसको नष्ट करवाया था। तो बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करवा दिया था, इसके पुस्तकालय में आग लगवा दी थी। उसके बाद में बात करते हैं उपाधि जो ली थी इसने महेंद्रादित्य की ली थी। किसने? कुमारगुप्त ने उपाधि ली थी महेंद्रादित्य की। और जो गुप्त काल में सबसे सर्वाधिक या सबसे ज़्यादा अभिलेख मिले हैं वो किसके मिले हैं? वो मिले हैं कुमारगुप्त के। सबसे ज़्यादा अभिलेख ही किसके मिले हैं? कुमारगुप्त के मिले हैं सबसे ज़्यादा अभिलेख। उसके बाद में ये अंतिम महान शासक था, गुप्त काल का अंतिम महान शासक था कौन? कुमारगुप्त। उसके बाद में बात करते हैं कुमारगुप्त का उत्तराधिकारी बनता है स्कंदगुप्त। चार सौ चौवन ईस्वी से लेकर चार सौ सड़सठ ईस्वी तक रहता है इसका शासनकाल किसका? स्कंदगुप्त का। और हूणों का जो प्रथम आक्रमण हुआ था वो स्कंदगुप्त के ही शासनकाल में हुआ था। हूणों का जो प्रथम आक्रमण हुआ था वो स्कंदगुप्त के ही शासनकाल में हुआ था, जिसे स्कंदगुप्त ने विफल किया।
हूणों का प्रथम आक्रमण कब हुआ? स्कंदगुप्त के ही शासनकाल में हुआ, जिसे स्कंदगुप्त ने विफल किया था। और हूणों का जो शासक था वो था तोरमाण। हूणों की हूणों की तरफ से जो शासक था वो था तोरमाण, और हूणों को ही मलेच्छ भी कहा जाता है। ध्यान रखना, हूणों को ही मलेच्छ भी कहा जाता है। और इसने स्कंदगुप्त ने ही सेकंड जीर्णोद्धार करवाया था सुदर्शन झील का। किसने करवाया था? स्कंदगुप्त ने ही सुदर्शन झील का, जो गिरनार पर्वत पर बनवाई गई थी चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। तो किसने करवाया था जीर्णोद्धार? स्कंदगुप्त ने ही करवाया था। और स्कंदगुप्त के जो उत्तराधिकारी हुए हैं, स्कंदगुप्त के जो उत्तराधिकारी हुए हैं वो हुए हैं पुरुगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय, बुद्धगुप्त, नरसिंहगुप्त और भानुगुप्त। तो भानुगुप्त के बारे में जानकारी जो मिलती है वो एरड़ अभिलेख से मिलती है। भानुगुप्त के बारे में जो जानकारी मिलती है वो एरड़ अभिलेख से मिलती है। और इसी का एक मित्र हुआ करता था गोपराज। भानुगुप्त का ही एक मित्र हुआ करता था गोपराज, जो कि इसकी तरफ से हूणों की, जो कि इसकी तरफ से हूणों से लड़ता हुआ वीरगति पर प्राप्त हुआ था। किसकी तरफ से? भानुगुप्त की तरफ से लड़ते हुए हूणों से वीरगति पर प्राप्त हुआ था। कौन? गोपराज। और गोपराज की जो पत्नी थी उसने क्या किया था? आग में जलकर सती हो गई थी। गोपराज की जो पत्नी थी वो आग में जलकर सती हो गई थी। तो एरड़ अभिलेख से ही सती प्रथा का सबसे पहला उल्लेख कहाँ से मिलता? एरड़ अभिलेख से ही। तो ऐसा माना जाता है जो सबसे पहले सती हुई थी वो हुई थी आग में जलकर। कौन? गोपराज की पत्नी सती हुई थी आग में जलकर। और गोपराज कौन था? भानुगुप्त का मित्र था, जो कि भानुगुप्त की तरफ से लड़ते हुए हूणों से, भानुगुप्त की तरफ से हूणों से लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुआ था। और उसके बाद में जो इस वंश का अंतिम शासक आता है वो आता है विष्णुगुप्त या कुमारगुप्त थर्ड। तो इस वंश का अंतिम शासक जो आता है वो आता है विष्णुगुप्त या कुमारगुप्त थर्ड। तो यहाँ तक आप लोगों का जो ये gupta dynasty या गुप्ता वंश है आप लोगों का कंप्लीट होता है। इसके बाद में आगे बात करेंगे, इसके बाद में आगे बात करेंगे गुप्तोत्तर काल की। तो ये आप लोग यहाँ पर एक बार फिर से देख लीजिएगा। एक बार समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त के बारे में पिछली क्लास में बता दिया था। समुद्रगुप्त का शासन रहा था 335 से 375 ईस्वी तक। उसके बाद में समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी बना था रामगुप्त, जो पाँच साल तक के लिए ही रहा था, लेकिन उत्तराधिकारी फिर बना था चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय जो कि 380 से 413 ईस्वी तक बना था। और चंद्रगुप्त का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त के दरबार में ही नौ लोग थे। एक पॉइंट याद रखना, अभी ये यहाँ से एक क्वेश्चन बना था, कहाँ से? हाँ, चंद्रगुप्त द्वितीय से इसके दरबारी जो लोग थे नवरत्न थे, यहाँ से क्वेश्चन बना था यूपी ट्रिपल एस सी पेट में, यूपी ट्रिपल एस सी पेट में यहाँ से क्वेश्चन बना था। उसमें पूछा गया था कि उसमें चार ऑप्शन दे रखे थे और पूछा गया था नवरत्न रखने वाले इनमें से कौन से थे, तो उसमें अकबर का नाम नहीं था, उसमें चंद्रगुप्त द्वितीय का नाम था। तो उसमें अकबर का नाम नहीं था। और उसमें क्वेश्चन कैसे बना था, क्वेश्चन बना था उसमें तीन शासकों के नाम दे रखे थे और एक उसमें दे रखा था इनमें से कोई नहीं। तो ये यूपी यूपी ट्रिपल एस सी पेट में क्वेश्चन बना था, तो उसमें तीन शासकों के नाम दे रखे थे और एक में कह रखा था इनमें से कोई नहीं, और उसमें एक चंद्रगुप्त का भी नाम था। ठीक है, तो याद रखना क्वेश्चन ऐसे बनते हैं यहाँ से। तो उसमें चंद्रगुप्त द्वितीय का भी नाम था। ठीक है, तो इतिहास में प्रथम शासक जिसने दरबार में नवरत्न रखे थे, ये याद रखना आप लोग, इतिहास का प्रथम शासक जिसने नवरत्न रखे थे अपने दरबार में वो कौन है, चंद्रगुप्त द्वितीय। और अकबर तो बाद में आया था, उसने बाद में नवरत्न रखे थे। उसके बाद में चंद्रगुप्त के बाद उत्तराधिकारी बनता है कुमारगुप्त, कुमारगुप्त के बाद स्कंदगुप्त, और स्कंदगुप्त के बाद उत्तराधिकारी बनते हैं जो इसके बनते हैं पुरुगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय, बुद्धगुप्त, नरसिंहगुप्त और भानुगुप्त। भानुगुप्त के बाद उत्तराधिकारी बनता है विष्णुगुप्त या कुमारगुप्त तृतीय। यहाँ पर फिर समाप्ति हो जाती है गुप्त वंश की, और गुप्त वंश के पतन होने के कारण माने जाते हैं। यहाँ इसके बाद जो आने वाले शासक थे वो अयोग्य शासक थे, और अयोग्य शासकों के बाद बाहरी आक्रमण भी हुआ। अयोग्य शासक थे, इतने ज़्यादा शक्तिशाली नहीं थे जितने ये शासक शक्तिशाली थे, और बाहरी आक्रमणों की वजह से फिर उसके बाद में क्या हुआ, गुप्त वंश का पतन हो गया, और उसके बाद में ये गुप्त वंश खत्म हो गया। तो आज की क्लास को इतना रखते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।